हेलो स्टूडेंट, मैं फिर से आप लोग का स्वागत करता हूँ Allen Guide चैनल में। आज मैं आपको वेस्ट बंगाल बोर्ड का क्लास एट का टेन पॉइंट टू चैप्टर का छः नंबर क्वेश्चन से बताने वाला हूँ, क्योंकि पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने फाइव नंबर क्वेश्चन तक बता दिया था। ठीक है, तो छः नंबर क्वेश्चन में दिया है, एक कारखाने में पाँच हॉर्स पावर और तीन हॉर्स पावर के दो मोटर हैं। पाँच हॉर्स पावर के मोटर को आठ घंटे चलाने पर बीस यूनिट विद्युत खर्च होती है। ठीक है, तो तीन हॉर्स पावर के मोटर को दस घंटा चलाने पर कितनी यूनिट विद्युत खर्च होगा, त्रैराशिक सूत्र से हल करें। तो हमें त्रैराशिक सूत्र से हल करना है। छः नंबर क्वेश्चन है, क्योंकि पाँच नंबर तक मैंने पिछले वीडियो में बनाया है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लास्ट में लाइक बटन भी दबा दीजिएगा, और अपने क्लासमेट के साथ शेयर करना ज़रूर भूले ना कभी भी, उससे उनको भी थोड़ा सा हेल्प मिल पाएगा। तो चलिए यहाँ पे लिखें, हिंदी में ही मैं आज बताऊंगा आपको, अंग्रेजी वालों के लिए मैं यहाँ पे बोलते रहूँगा कि क्या लिखना है या फिर क्या नहीं लिखना है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन में जो दिया है, तो यहाँ पे इन मैथमेटिकल लैंग्वेज, अंग्रेजी वाले लिख लीजिएगा, मैं हिंदी में लिख रहा हूँ। गणितीय, गणित की भाषा में, ठीक है, समझ, गणित की भाषा में समझ, in mathematic, in mathematical language horse power को हिंदी में भी हॉर्स ही पावर बोलते हैं, अंग्रेजी में भी हॉर्स पावर ही बोलते हैं। तो यहाँ पे हॉर्स पावर, ठीक है, और क्या है, समय, ये है आपका घंटा, और ये है विद्युत, यहाँ विद्युत, विद्युत यूनिट में। ठीक है, तो यहाँ पे क्या क्या दिया है, सबसे पहले एक कारखाने में पाँच हॉर्स पावर और तीन हॉर्स पावर के दो मोटर है। तो यहाँ हॉर्स पावर में क्या है, पाँच है और थ्री है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, बहुत लोगों को ये पता नहीं होगा कि हॉर्स पावर क्या होता है, और बहुत लोगों को पता भी होगा। हॉर्स पावर मतलब मोटर का पावर होता है कि वो कितने, आ, वो कितना उसका एफिशिएंट है, मतलब कितना वो पावर, मतलब पावर यानी कि कितना वो बल उठा सकता है, उसके अंदर कितनी पावर है, उसी से वो हॉर्स पावर का मतलब वही होता है। यहाँ पे घंटा में दिया है पाँच हॉर्स पावर के मोटर को आठ घंटा चलाने पर, आठ घंटा चला देते हैं, पर बीस यूनिट विद्युत खर्च होती है। तो यहाँ पे बीस यूनिट हमारा विद्युत खर्च होता है। अब यहाँ पे दूसरा क्या है, तीन हॉर्स पावर, तीन हॉर्स पावर मोटर को दस घंटा चलाने पर, दस घंटा चलाते हैं तो हमारा कितना खर्च होगा, यही निकालना है।
నాకు తెలుసు అది రెండు రోజులు
तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि जब भी, भी कोई ये चीज़ निकालनी होती है तो हम क्या करते हैं, उसको ज़्यादा मान लेते हैं, ठीक है। तो इसको हम ज़्यादा मानेंगे और एक से कंपेयर करेंगे और दूसरे को एरो एरो में डालेंगे, उसके बाद हमें पता चलेगा कि ये सरल समानुपाती है या विलोमन समानुपाती है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करते हैं, हॉर्स पावर को सर्च करते हैं। तो यहाँ पे हम इसको ढक लेते हैं। अगर हमारे पास बहुत ज़्यादा यूनिट खर्च करनी है, बहुत ज़्यादा यूनिट खर्च करना है, तो हमारे पास जो भी पावर का मोटर है वो ज़्यादा देर चलाएंगे, अधिक अधिक समय तक चलाएंगे, तब जाके हमारा अधिक ही यूनिट खर्च होगा। तो ये भी हमारा ऊपर की तरफ एरो होगा, यानी कि अधिक हमारा विद्युत खर्च होगा तो अधिक पावर हमें, अधिक पावर वाला मोटर यूज़ करना होगा तो हमारा अधिक यूनिट खर्च होगा। अब ये देख लीजिए, हम इसको ढक देंगे, अब इन दोनों में कंपेयर करेंगे तो ये मान लीजिए या, या इससे भी कंपेयर कर सकते हैं, तो फिलहाल मैं इसी से कंपेयर करूँगा। हमारा ज़्यादा यूनिट खर्च हो रहा है, ज़्यादा यूनिट खर्च हो रहा है, तो समय हमें, समय कोई भी मतलब कोई भी मोटर को चलाने के लिए हम अगर अधिक समय तक चलाएंगे तो हमारा अधिक बिजली खर्च होगा। तो यहाँ पे भी देखिए ये हमारा तीनों एक सरल समानुपाती है। तो यहाँ पे आप लोग लिख लेना, हॉर्स पावर समय तथा विद्युत में सरल, यहाँ राशियों में विद्युत में सरल समानुपाती समानुपाती है, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमारा क्या हो जाएगा, देखिए हमने आपको बताया था कि कैसे क्या करना है। यहाँ पे x by twenty is equal to ten, देखिए नीचे से ऊपर की ओर लिखना है हमें, तो ten by eight into three by five. अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ पे x का वैल्यू क्या हो जाएगा, x का वैल्यू हो जाएगा ten into three into twenty by eight into five. तो यहाँ पे पाँच चौके बीस, चार दूनी का आठ, दो पंजे दस। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, देखिए पाँच तिहाई पंद्रह, ये हमारा पंद्रह यूनिट आंसर हो गया, ठीक है। छः नंबर क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा, मेरे मेरे आशा है कि आप लोग को अच्छे से समझ में आया होगा। अब सात नंबर की ओर चलेंगे।
सात नंबर क्वेश्चन में क्या दिया है, गोपाल नगर के एक तांत कारखाने में चौदह तांती बारह दिनों में दो सौ दस साड़ियाँ बुनते हैं। हमारे पास अंग्रेजी का बुक अवेलेबल नहीं, इसलिए मैं हिंदी में बता रहा हूँ आपको। पूजा के समय में दस दिनों में तीन सौ साड़ी बनाने का ऑर्डर मिला है, तो समय से साड़ी देने के लिए और कितनी तांती को काम में रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं, गणित की भाषा में समस्या हुई, गणित की भाषा में समस्या हुई लिखिए, चाहे इतना ही भी लिख सकते हैं। दिन इज इक्वल टू, यहाँ पे दिन है और यहाँ पे है साड़ी की संख्या और तांती की संख्या। तांती कौन कौन होती है आप लोगों को पता होगा, अगर नहीं पता है तो मैं बताता हूँ। जो हाँ हाथ से चलाने वाले मशीन को, मशीन जो होते हैं उनमें कपड़े वगैरह बुने जाते हैं। जो कपड़े हाथ से बुने जाते हैं और जो वहाँ पे जो मिस्त्री लोग काम करते हैं, यानी कि जो लोग काम करते हैं उसे ही तांती बोलते हैं, तांती की संख्या। तो यहाँ पे देख लीजिए क्या दिया है, पहला बारह दिन में दो सौ दस साड़ी चौदह तांती बनाते हैं, ठीक है। तो दस दिन में तीन सौ साड़ी के लिए कितना तांती की आवश्यकता पड़ सकती है, तो ये एक्स हो जाएगा। अब इसको हम हमेशा की तरह ज़्यादा मानेंगे, ठीक है, हमारे पास ज़्यादा तांती है। तो अब इसको हम कैसे क्या करेंगे, देखिए हमारा इसका रिलेशन निकालना है, रिलेशन निकालना है यानी कि संपर्क होगा, यहाँ पे हिंदी वाले लिख लीजिएगा संपर्क होगा। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास दिन दिन पहले निकालते हैं। हमारे पास अधिक संख्या अधिक संख्या में, बहुत संख्या में तांती है, बहुत संख्या में। हमारे पास काम एक सीमित सीमित संख्या में है। कोई काम, कोई भी फिक्स काम को करने के लिए हमारे पास बहुत तांती है, बहुत। तो हमारा दिन का क्या होगा, कम लगेगा, क्योंकि हमारे पास लोग ज़्यादा हैं, हमारे पास कोई एक फिक्स काम है, उसको करने के लिए कम समय लगेंगे। तो यहाँ पे हमारा इन दोनों में विलोम समानुपाती होगा, यानी कि इन्वर्स रिलेशन होगा। अब ये देखिए यहाँ पे, आ, यहाँ पे देखिए, अब ये हम इसको ढक लेते हैं और तांती की संख्या ज़्यादा है हमारा, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, दिन दिन है ये, तो तांती हमारे पास बहुत सारे हैं, दिन हमारे पास एकदम लिमिट में है कि उतने दिन में हमें काम करनी है, लेकिन तांती हमारे पास बहुत दिन है, बहुत बहुत सारे तांती है और दिन हमारे फिक्स है। तो साड़ी अधिक तांती है तो अधिक साड़ी बुनेगा, तो ये भी हमारा सेम ऊपर की तरह होगा, यानी कि तांती की संख्या के साथ साड़ी की संख्या जो है वो अधिक बनेगा। जितना तांती हम लोग ज़्यादा लगाएंगे उतना ही ज़्यादा हमारा साड़ी बनेगा, यानी कि हमारा दिन कितना भी कम हो, अगर अधिक तांती है तो अधिक अधिक काम होगा। तो यहाँ पे हमारा क्या है, इन्वर्स रिलेशनशिप है हमारा तांती और दिन में इन्वर्स रिलेशन है, और साड़ी की संख्या और तांती में हमारा इक्वल रिलेशनशिप है, ठीक है, सरल समानुपाती है और इसमें विलोमा समानुपाती आप यहाँ पे लिख लीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट इसका क्या हो गया हमारा यहाँ पे तांती की संख्या, तांती की संख्या क्या हो जाएगी हमारी, अब देखिए तांती की संख्या क्या हो जाएगी, is equal to, is equal to नहीं लिखेंगे, तांती की संख्या एक्स बाई, देखिए नीचे से ऊपर एरो जैसे जिधर जाता है उधर ही से हमें लिखना है, तो नीचे से ऊपर की ओर जा रहा है तो यहाँ पे एक्स बट्टा में चौदह लिख लेंगे। उसके बाद क्या है हमारा तीन सौ बट्टा में दो सौ दस इंटू, अब देखिए ये बारह बटा वो नीचे से ऊपर से नीचे की ओर आया, यानी कि बारह से दस की ओर आया, तो ये बारह बटा में दस लिख लेंगे। अब हम इसको क्या करते हैं, एक बार एक्स का एक्स एक्स का निकाल लेते हैं, एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे नहीं लिखते, चलिए नीचे ही लिख लेते हैं, हमारे पास स्पेस है बहुत। तो यहाँ पे हम एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए तीन सौ बटा में दो सौ दस गुणे दो, बारह बटा में दस गुणे चौदह, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमारा जीरो से ये जीरो गया, ये जीरो से ये जीरो गया, अब ये देखिए दो साते चौदह, ठीक है, सॉरी इक्कीस है, सॉरी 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 इक्कीस है, सात दूनी का चौदह और सात तिरी इक्कीस, ठीक है, और ये तीन चौके बारह, तो यहाँ चार तीन बारह दूनी का चौबीस आ गया हमारा उत्तर, यानी कि चौबीस तांती जो है, चौबीस तांती जो है दस दिन में तीन सौ साड़ियाँ बुन देंगे, यही आपकी संख्या हो गया। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा था कि समय से साड़ी बुनने के लिए और कितनी तांतियों को काम में लगाना होगा, यानी कि हम हमारा चौबीस तांती अगर होगा तो तीन सौ साड़ी दस दिन में बुन देगा, तो हमारे पास पहले से ही कितने तांती थे, तो यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे कुल, यहाँ पे क्या क्वेश्चन में बोला है कितने और तांती, चौबीस माइनस कितना टोटल तांती था चौदह, यानी कि दस, दस और तांती तांती की संख्या बढ़ाने पर कार्य संपन्न हो जाएगा, ठीक है। बढ़ी तांतियों की संग बढ़ी संख्या, तांतियों तांती की बढ़ी संख्या यहाँ लिख लीजिएगा, ठीक है, आगे में इज इक्वल टू कर लीजिएगा, ठीक है। तो हमारा ये चौ दस तांती जो है हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो आठ नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आठ नंबर में क्या दिया है देखते हैं, चलिए।
अगर आपको कहीं भी थोड़ा सा भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग हमें Telegram पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे आप, आपको हम English वालों को स्टेटमेंट के साथ हम प्रोवाइड कर देंगे पीडीएफ। अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है, मेरे को नहीं लगता कि आप लोग को प्रॉब्लम होगी क्योंकि समझने में ही परेशानी होती है। समझने के लिए तो मैं आपको अच्छे से समझा दे रहा हूँ, बाकी आप लोग अपना स्टेटमेंट लिख लीजिएगा, आपका एग्जाम्पल वगैरह देख के आप लिख सकते हैं। अगर नहीं लिख पाएंगे तो आप हमें बताइएगा, हम आपको हेल्प कर देंगे। तो चलिए आठ नंबर क्वेश्चन में क्या दिया, एक संस्था को जहाज से दस दिन में माल को खाली करने का ऑर्डर मिला है। इस काम के लिए संस्था ने दो सौ अस्सी लोगों को काम पर रखा है। तीन दिनों में देखा गया कि काम का एक बटा चार हिस्सा पूरा हो जाता है, ठीक है। तो समय से काम खत्म करने के लिए और कितने लोगों का काम रखना होगा, त्रैराशिक सूत्र से हल करें। तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको। सॉल्यूशन क्या होगा, यहाँ पे लीजिए इन मैथमेटिकल लैंग्वेज, गणित की भाषा में, गणित की भाषा में समस्या हुई। थोड़ा मेरा राइटिंग बहुत ही गंदा है, एडजस्ट कर लीजिएगा आप लोग। अब देखिए सबसे पहले, इससे पहले हमें क्या निकालना होगा, देखिए इसके पहले आप लाइन लिख लीजिएगा, मैं एक भूल गया क्योंकि देखिए यहाँ पे बताया है कि एक बटा चार हिस्सा कंप्लीट हुआ है, तो तीन दिन बाद कितना काम बच गया हुआ हमें सबसे पहले निकालना होगा। यहाँ पे लिख लीजिएगा remaining work after three days, Hindi English वाले यहाँ पे हिंदी वाले लिखिए तीन दिन बाद शेष काम, ये आप लोग इसके ऊपर लिख लीजिएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन माइनस एक बटा चार भाग हुआ था तो एक पूरा काम को हम लोग एक मानते हैं, तो एक बटा एक में से एक बटा चार भाग का हिस्सा हो गया। तो यहाँ पे हम देखिए चार, चार माइनस तीन, सॉरी चार माइनस वन, चार माइनस एक हो जाएगा क्योंकि एलसीएम चार होगा, चार, हाँ चार माइनस वन हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे तीन बटा चार भाग हिस्सा काम बच गया है। तीन बटा चार हिस्सा, हिस्सा यानी कि part, three three fourth of part, okay, काम बच गया है। तब दिन, दिन कितने बचे हमें, दस दिन में काम को कंप्लीट करना था, तो दस दिन में काम कंप्लीट करना तो हमें दिन भी निकालना पड़ेगा। तो दिन निकालने के लिए देखिए हमारे पास शेष समय क्या था, रिमेनिंग डेज लिख लीजिएगा English वाले, तो यहाँ पे शेष समय सात, हमारा टोटल दस दिन था, दस दिन में काम कंप्लीट करना था, जिसमें से तीन दिन निकल गया, यानी कि सात दिन बच गया, ओके। अब हम यहाँ पे आते हैं, उसके बाद ये वाला लाइन लिखिएगा, गणित की भाषा में समस्या हुई। अब यहाँ पे अब देखिए क्या है, काम का हिस्सा, ठीक है, ये हो गया आपका दिन और ये हो गया लोगों की संख्या, ठीक है। अब देखिए हमारा सबसे पहले क्या क्वेश्चन में दिया था, एक चौथाई काम, जो एक चौथाई भाग हिस्सा, हिस्सा मतलब भाग भी होता है, ये काम का, काम का भाग भी लिख सकते हैं या फिर काम की हिस्सा भी लिख, लिखा जा सकता है। काम का हिस्सा ही की नहीं होगा, काम का हिस्सा। एक बटा चार भाग काम करता है तीन दिन में, कितने लोग हैं, दो सौ अस्सी लोग हैं। अब देखिए हमारा काम कितना बच गया, तीन बटा चार भाग काम को सात दिन में करना है, क्योंकि हमें दस दिन में ही काम कंप्लीट करना है काम को, तो और तो हमें कितने मजदूरों की जरूरत पड़ जाएगी, ठीक है। तो हम इसको ज़्यादा मान लेते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा देखिए, ज़्यादा मान लेते हैं तो यहाँ पे हमारा किसी एक चीज़ को एक फिक्स करते हैं, तो सबसे पहले हम दिन को फिक्स कर लेते हैं। हमारे पास बहुत संख्या में मजदूर है, बहुत संख्या में मजदूर है, हमारे पास दिन सीमित है, दिन एक फिक्स दिया हुआ है, तो काम हमारा अधिक होगा। ऑब्वियसली अधिक लोग हैं तो हमारा काम अधिक ही होगा, चाहे कितना भी कम समय हो, चाहे कोई जो भी हो, जितना ज़्यादा हमारे पास मजदूर रहेंगे उतना ही ज़्यादा काम होगा। उसी तरह से अब इसको हम फिक्स कर लेते हैं। लोगों की संख्या हमारे पास बहुत है, काम जो है हमारे पास फिक्स पड़ा है, बहुत लोग हैं, बहुत लोग हैं, तो हमारे पास क्या होगा, ये दिन हमें कम लगेंगे, ठीक है, समझ गए। क्योंकि जितना ज़्यादा हमारे पास लोग, लोगों की संख्या जितनी ज़्यादा होगी, हमारा दिन का उतना ही कम लगना है। समझ में आ गया आप लोगों को, क्योंकि अधिक लोग हैं तो काम अधिक होगा, तो संख्या दिन हमारा कम लगेगा, समझ गए। यहाँ पे तो सेम टू सेम यहाँ पे रिलेशन लिख लीजिएगा आप लोग, रिलेशन लिखना जरूरी है, आप लोग लिख लीजिएगा कि काम का हिस्सा और लोगों की संख्या में सरल समानुपाती है, तथा काम तथा लोगों की संख्या और या फिर काम के हिस्सा या फिर लोगों की संख्या से हमें कंपेयर करना है, तो आप लिख लीजिए काम की, काम का दिन और लोगों की संख्या में विलोमा समानुपाती है। तो यहाँ पे अब हम क्या लिखेंगे, ये लिखने के बाद यहाँ पे लिख लीजिएगा आप लोग, और यहाँ पे, यहाँ पे इन्वर्स रिलेशन और सिमिलर रिलेशन लिखिए जाए, लिखिएगा अंग्रेजी वाले। और उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लोगों की संख्या हो जाएगी, नंबर ऑफ पीपल्स, लोगों की संख्या इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, अब देखिए एक्स बटा में, एक्स बटा में दो सौ अस्सी इज इक्वल टू ऊपर से नीचे की ओर है, यानी कि तीन बटा में हम सात लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पे आ गया, ये नीचे से कि ऊपर की ओर लिखना है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए, multiply three by four divided by one by four, ठीक है। तब हम इसको क्या लिख सकते हैं देखिए, अब हम क्या करेंगे, x is equal to क्या हो जाएगा, देखिए दो सौ अस्सी इधर आ गया गुणे तीन बटा में तीन बटा में सात गुणे, अब ये देखिए हमारा तीन बटा में चार गुणे चार बटा में एक है, ठीक है। अब हम इसको काटेंगे तो चार से चार चला गया, यहाँ पे सात चौके अट्ठाईस, चालीस हो गया, तो यहाँ पे चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, यानी कि तीन सौ साठ लोग अगर हम लगाते हैं तो सात दिन में पूरा वो जो हिस्सा बचा हुआ था तीन बटा चार हिस्सा जो काम है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या बोला कि और कितने मजदूर लगाए जाएंगे, तो यहाँ पे, यहाँ पे हम लिख लेंगे अधिक लोगों की संख्या इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, तीन सौ साठ माइनस कितना था दो सौ अस्सी, यानी कि टोटल अस्सी लोग जो है हमें काम पे लगाने होंगे सात दिन में कंप्लीट करने के लिए। तो ये लिख लीजिएगा अस्सी लोग, यहाँ पे लिख लीजिए अस्सी लोगों को काम, काम पर लगाने से काम समय पर समाप्त हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है देखते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन, एक यंत्र चालित तांत की क्षमता है एक हाथ चालित तांत की क्षमता से दो सही एक बटा चार गुणा अधिक है। यानी कि जो हैंड, जो हाथ से बनाया, बनाने वाला मशीन है उसकी क्षमता जो है कम है, जो मशीन से चलने वाली जो तांत है, तांत यानी कि जो कपड़े बुनने की मशीन होती है उसको तांत बोलते हैं, उसकी क्षमता जो, क्षमता जो है two whole one by four part अधिक है। तो बारह हस्तचालित तांत दस सौ अस्सी मीटर, यानी कि ट्वेल्व हस्तचालित तांत वन थाउजेंड एट्टी मीटर लंबाई के कपड़े को अठारह दिन में बुनते हैं। तो दो सौ सत्ताईस सौ यानी कि टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड मीटर लंबे कपड़े को पंद्रह दिन में पूरा करने के लिए कितने यंत्र चालित तांत लगेंगे, त्रैराशिक सूत्र से हल करें, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, चलिए क्वेश्चन लिख लेते हैं यहाँ पे इन मैथमेटिकल लैंग्वेज, अंग्रेजी वाले, हिंदी वालों के लिए गणित की भाषा में समस्या हुई। यहाँ पे हम लिख लेते हैं कपड़े की लंबाई, कपड़े की लंबाई मीटर में है, ठीक है। दिन कितना दिन लगा, और तांत की संख्या, तांत की संख्या, तांत की संख्या, ठीक है, तांत की संख्या। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन में क्या दिया था देखिए, एक हजार अस्सी मीटर कपड़ा है, ठीक है, कितना दिन में, अठारह दिन में। कितना तांत, तांत है, तांत की संख्या कितनी है, बारह तांत की संख्या है, ठीक है। अब क्या है देखिए, सत्ताईस सौ मीटर हमें बुनना है। कितने दिन में बुनना है? तो हमें पंद्रह दिन में बुनना है। तो कितनी तांत लगेगी वही हमें निकालना है। तो यहाँ पे हमने एक्स मान लिया, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बताया कि जो भी हम एक्स मानेंगे उसको हमेशा ज़्यादा मानेंगे, तो हम इसको ज़्यादा लिख लेते हैं। ज़्यादा यानी कि नीचे से ऊपर, यानी ऊपर क्या है और यानी कि ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ तांत की संख्या ज़्यादा ज़्यादा, तो हम किसी एक चीज़ को फिक्स कर लेंगे, जैसे कि हर बार हमने किया है। तो यहाँ पे आप मान लीजिए कि हमारा कपड़ा जो है, कपड़े का जो लम, कपड़ा जो हमारा बुनाई है वो फिक्स है। मुझे एक, एक कपड़े को बुनना, हमारे पास बहुत सारे तांत की मशीनें हैं, बहुत सारी तांत की मशीनें हैं, तो हमारा क्या दिन क्या होगा, हमारे पास काम जो है वो फिक्स है, मशीन हमारे पास बहुत ज़्यादा है, तो हमारा दिन क्या होगा, कम लगेगा। तो यहाँ पे हमारा एरो नीचे की तरफ आ जाएगा। अब देखिए, अब हम दिन को फिक्स करते हैं, तांत की संख्या हमारा माना गया है, इसलिए हम इसको इसी को लेके कंपेयर करेंगे। तो हमारा तांत की संख्या बहुत ज़्यादा है। अब दिन की संख्या देख लीजिए, अब दिन की संख्या जो है क्या है, हमारा दिन की संख्या फिक्स है, मतलब हमारे पास एक समय दे दिया गया कि हाँ इस समय में आपको, इस समय में आपको एक फिक्स समय में आपको काम करना है। तो हमारे पास बहुत सारे तांत की मशीन है, तो कपड़े क्या होंगे, अधिक बुने जाएंगे। जितने ज़्यादा तांत की मशीन है उतनी ज़्यादा कपड़े बुनेंगे। तो हमारे पास कमी ही नहीं है तांत की मशीनों का, तो ये ऊपर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, आप लोग यहाँ पे रिलेशन लिख लीजिएगा, रिलेशन संपर्क जो होगा, हिंदी वाले संपर्क होगा में लिख लीजिएगा कि हमारा जो कपड़ा और तांत की, कपड़े की लंबाई और तांत की संख्या में सरल समानुपाती है तथा कपड़ा और तांत और दिन में विलोमा समानुपाती है। तो अब यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा, मैं अभी लिख नहीं रहा हूँ, तो आप लोग लिख लीजिएगा यहाँ पे। अभी यहाँ पे क्या हो जाएगा इसके अनुसार, तो हमारा क्या ये निकलेगा यहाँ पे हस्त चालित, क्योंकि ये हस्त चालित से जो मशीन है तांत उसका है, तो यहाँ पे हस्त चालित जो है, हस्त चालित तांत की संख्या क्या हो जाएगी, तांत की संख्या क्या हो जाएगी देखिए, तो हमने देखिए यहाँ जैसे आ रहा है वैसे लिखना है, नीचे से ऊपर की ओर गया तो इनको नीचे से ऊपर की ओर लिखना है, यानी कि एक्स बटा में बारह, ठीक है। अब देखिए बराबर हमें क्या लिखेंगे, देखिए अट्ठारह ऊपर से नीचे की ओर, यानी कि अठारह बटा में पंद्रह, तो यहाँ पे अठारह बटा में पंद्रह लिख लिया हमने। अब गुणे, ये देखिए नीचे से ऊपर की ओर गया, यानी कि सत्ताईस सौ बटा में एक हज़ार अस्सी, तो यहाँ पे हम सत्ताईस सौ बटा में एक हज़ार अस्सी लिख लेंगे, ठीक है। ये हमारा हो गया।
अब हम क्या करते हैं, x का मान ले लेते हैं। तो यहाँ पे x is equal to क्या हो जाएगा हमारा, देखिए देखिए अब, अब बारह को हम इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करके ले आएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए बारह गुणे अठारह गुणे सत्ताईस सौ बटा में पंद्रह गुणे हज़ार अस्सी, ठीक है। जीरो से जीरो चला गया। यहाँ पे देखिए बा, ये बारह का पहाड़ा से बारह नवा एक सौ आठ, ये नौ तिरी सत्ताईस यानी कि तीस हो गया, ये पंद्रह दूनी का तीस यानी कि अठारह दूनी का ये छत्तीस। तो ये हमारा कितना तांतों की संख्या जो हास हस्तचालित तांत है यानी कि हैंड हैंडमेड जो तांत है हमारा, उसका संख्या कितना हो गया, छत्तीस हो गया। लेकिन अब क्या बोला है, जो यंत्र चालित तांत है वो दो सही एक बटा में चार गुना यानी कि two whole one by fourth multiple ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो हम इसको क्या करेंगे, अब देखिए अब हम इसको क्या करते हैं, ऊपर का मिटा लेते हैं, नीचे हमारे पास स्पेस नहीं है। तो यहाँ पे हम देखिए दो सही एक बटा चार है, दो सही एक बटा में चार है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, नौ बटा में चार लिख सकते हैं, चार दूनी आठ है, नौ बटा में चार। तो हम क्या लिखेंगे, देखिए नौ बटा में चार हस्तचालित तात, हस्तचालित तात से उत्पादन is equal to एक यंत्र चालित तात से उत्पादन। समझ में आया कि नहीं आपको? यानी कि नौ नौ बटा चार गुना मतलब नौ बटा चार हस्तचालित तांत का से जो उत्पादन हम लोग करेंगे वो एक यंत्र चालित तांत से ही कर लेंगे, यानी कि ये ये हमारा ज़्यादा हो गया, हस्तचालित जो तांत है वो हमारा अधिक हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक हस्तचालित तांत उत्पादन बराबर क्या हो जाएगा, एक सही एक बट्टा में एक बट्टा में नौ बट्टा में चार, ठीक है। तो इसको हम क्या लिखेंगे, देखिए चार बट्टा में नौ हो जाएगा। अब क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो छत्तीस, हमारा छत्तीस निकला हुआ है, तो यहाँ पे हम छत्तीस लेंगे। छत्तीस हस्तचालित तांत से उत्पादन बराबर चार बट्टा में नौ गुणे छत्तीस, तो यहाँ पे नौ चौके छत्तीस यानी कि चार चौके सोलह यंत्र चालित तांत से, यंत्र चालित तांत से उत्पादन। तो यहाँ पे हम हमारा उत्तर हो गया कि सत्ताईस सौ मीटर लंबा कपड़ा को पंद्रह दिन में पूरा करने के लिए हमें सोलह यंत्र चालित तांत की आवश्यकता लगेगी, ठीक है। ये हमारा नौ नंबर कंप्लीट हो गया। तो चलिए अब दस नंबर की ओर चलते हैं। दस नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, देखिए पच्चीस कृषक एक समवाय समिति के चौबीस बीघा जमीन को छत्तीस दिनों में जोत देते हैं। समिति ने एक ट्रैक्टर खरीद कर देखा कि आधा जमीन तीस दिन में जोता जा सकता है, तो एक ट्रैक्टर की क्षमता कितने कृषकों की क्षमता के बराबर है? त्रैराशिक सूत्र से हमें हल करना है इसको। तो देखिए हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिख लेते हैं गणित की भाषा में, अंग्रेजी वाले लिखिए लिखिएगा इन मैथमेटिकल लैंग्वेज, जमीन का क्षेत्रफल, जमीन का क्षेत्रफल बीघा में, अंग्रेजी वाले लिखिएगा एरिया ऑफ लैंड, दिन, कृषकों की संख्या, नंबर ऑफ फार्मर, कृषकों की संख्या। ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या था, क्या दिया है देखिए, चौबीस सौ बीघा जमीन है, छत्तीस दिनों में पच्चीस कृषक जोत देते हैं। ठीक है, तब हमारा क्या बोला है क्वेश्चन में, आधी जमीन को, आधी जमीन यानी कि चौबीस सौ का आधा कितना हो जाएगा, बारह सौ जमीन को तीस दिन में एक ट्रैकर जोत देता है। तो अब हम निकाल लेते हैं कि ये जो इतना बारह सौ बीघा जमीन है, तीस दिन में कितने कृषक इसको, इस काम को पूरा करते हैं। तो यहाँ पे हम एक्स मान लेते हैं। अब यहाँ पे आप देखिए, अब हम यहाँ पे इसको हम ज़्यादा मान लेते हैं, चलिए ज़्यादा मान लेते हैं। तो ज़्यादा मानेंगे तो अब देखिए एक को हम फिक्स, सबसे पहले तो हम एक को फिक्स करेंगे, तो यहाँ पे दिन को हम फिक्स कर लेते हैं। हमारे पास बहुत सारे कृषक हैं, बहुत सारे कृषक हैं, दिन हमारे पास सीमित है। तो अगर हमारे पास बहुत लोग हैं तो हमारा अधिक ज़मीन जोतेंगे, अगर हमारे पास कम लोग रहेंगे तो कम ज़मीन जोतेंगे, चाहे दिन कितना भी हो। अब इसको इसको फिक्स कर लेंगे, अब इन दोनों में रिलेशन देखेंगे तो हमारे पास बहुत सारे कृषि हैं, बहुत सारे कृषि हैं, हमारे पास कोई काम फिक्स दिया हुआ है। तो अगर हमारे पास बहुत सारे लोग हैंगे तो हमें कम दिन लगेगा कोई काम को करने के लिए। तो यहाँ पे हम रिलेशन क्या हो जाएगा हमारा, रिलेशन हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा देखिए कृषक, कृषकों की संख्या और जमीन का क्षेत्रफल में सरल समानुपाती है। ठीक है, यहाँ लिख लीजिएगा, और कृषकों की संख्या और दिन में हमारा विलोमा समानुपाती है। तब यहाँ पे, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, कृषकों की संख्या, यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए नीचे से ऊपर की ओर यानी कि एक्स बटा में पच्चीस बराबर, देखिए नीचे ऊपर से नीचे की ओर है तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे छत्तीस बटा में तीस। अब ये देखिए नीचे से ऊपर है यानी कि बारह सौ बटा में चौबीस सौ। अब एक्स बराबर हम क्या लिख लेंगे, छत्तीस गुणे बारह सौ गुणे पच्चीस बटा में तीस गुणे चौबीस सौ। ये बारह सौ गुणे दो, दो बार में कट जाएगा। यहाँ पे देखिए दो बारह, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, अठारह बार में कट गया। अब ये पाँच से जाएगा, देखिए पाँच रे पच्चीस और ये पाँच छः तीस, छः तिरी अठारह, यानी कि यहाँ पे पाँच तिहाई पंद्रह, यहाँ पे पंद्रह कृषक जो हैं, कृषक को कृषक पंद्रह जो कृषक हैं वो बारह सौ बीघा जमीन को तीस दिन में जोत देंगे, ठीक है। तो अब क्या आप समझ में आया आपको, एक ट्रैक्टर की जो क्षमता है वो पंद्रह कृषकों की बराबर है। वही क्वेश्चन में पूछा है कि अब हमें निकालना क्या था, तो एक ट्रैक्टर की क्षमता जो है कितने कृषकों की क्षमता के बराबर है। तो एक ट्रैक्टर इस काम को करता था तीस दिन में, तो उसी को काम को कितने दिनों में कितने कृषक किए हैं, पंद्रह लोगों ने किया है। तो ये एक ट्रैक्टर की क्षमता के बराबर ये पंद्रह कृषक हैं, ठीक है। ये समझ में आ गया आप लोगों को। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके बाद का क्वेश्चन को बताऊंगा आपको। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें।